इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत जाता है यह diabetes के लोगों में blood sugar के स्तर को नियंत्रत करने में मदद करता है ग्लीमिसे वेम 3750 टैबलेट PR को भोजन के साथ लेना चाहिए अधिक्तम लाव प्राप्त करने के लिए इसे हर रोज एक नियमित रूप से एक ही समय पर लें आपका डॉक्टर यह निर्नय लेगा कि आपके लिए कौन सी खुराक सबसे अच्छी है और यह समय समय पर बदल सकती है इस अनुसार की यह आपके खून में शुगर के स्तर के अनुसार कैसे काम कर रही है अगर आप अच्छा महसूस कर रही है यह आपके blood sugar का स्तर नियंत्रत है तो भी इस दवा का सेवन करते रहे अगर आप इसे डॉक्टर से परामर्ष किये बिना लेना बंद करते हैं तो आपके blood sugar का स्तर बढ़ सकता है और आपको kidney का नुकसान, अंधापन, नसों से समबंधित समस्याएं और अंगों को खोने का जोखिम रहता है याद रखे की यह दवा, इलाज का केवल एक हिस्सा ह जिसमें आपके डॉक्टर द्वारा दी गई सलाह के अनुसार स्वस्थाहार और नियमित व्यायाम भी शामिल होना चाहिए। आपकी जीवन शेली diabetes को नियंतरत करने में एक बड़ी भूमिका निभाती है। इसकी रोक्थाम के लिए हमेशा नियमित रूप से भोजन करना और ग्लूकोस का तेजी से काम करने वाला स्रोच जैसे कि शुगर वाले खादे पदार्त या फलों का जूस अपने साथ रखना जरूरी है। शराब पीने से आपका बलड शुगर के स्तर में कमी का जोखिम भ बढ़ सकता है और इसलिए इससे बचना चाहिए। अगर लेवल की नियमित रूप से जांच होनी चाहिए और आपके डॉक्टर आपके बलड सेल काउंट और लिवर फंक्शन की निगरानी के लिए बलड टेस्ट की सलाह भी दे सकते हैं। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी करें धन्यवाद।